अब अगर हम सांख्यिकी को कला माने तो वो कौन-कौन से आधार है जब हम ये कह सकते हैं कि हाँ, सांख्यिकी विज्ञान के साथ-साथ कला भी है। कला की जब हम बात करते हैं तो उसमें कुछ महत्वपूर्ण बिंदु निकल कर आते हैं। कौन-कौन से बिंदु हैं? कला को हम सर्वोत्तम रीति से जोड़ते हैं, यानी कि कार्य करने की अच्छी, सबसे अच्छी, सबसे उत्तम रीति बना बताने वाली जो विधा है उसको हम कला कहते हैं। दूसरी अगर हम कला की बात करें तो कला के अंतर्गत हम देखते हैं कि ये समाधान भी कहीं ना कहीं प्रस्तुत करती है कि कैसे सर्वोत्तम रीति से किया जाए, कैसे आ, सही स्थिति को प्राप्त किया जाए, तो समाधान वाली बात भी कला के अंतर्गत आती है। वैसे ही कला की अगर हम बात करें तो एक कलात्मक प्रदर्शन, मतलब किसी भी चीज़ को सुव्यवस्थित, बहुत अच्छे से सजा के लिखना, बहुत अच्छे से स्पष्ट रूप से दिखाना कि लोगों को वो बहुत अच्छे से समझ में आ सके, तो ये चीज़ें भी कला के अंतर्गत आती हैं। उसके बाद एक तो कला जिसमें होती है, हम बोलते हैं ना ये व्यक्ति कलात्मक है, यानी उसके अंदर बहुत निपुणता होती है, किसी काम को करने में वो दक्ष होता है। तो ये कुछ ऐसे बिंदु हैं जिन पे हम, जिनके आधार पे हम कह सकते हैं कि ये कला है। तो देखते हैं इसको हम सांख्यिकी से कोरिलेट करके कि क्या ये बिंदु सांख्यिकी के अंतर्गत भी आते हैं। अगर हम सबसे पहले पॉइंट यानी कि सर्वोत्तम रीति की बात करते हैं तो आपने देखा कि कितनी सारी रीतियां हम सांख्यिकी के अंतर्गत, जैसे हमने देखा कि स्टेप बाय स्टेप हम उसको करते हैं। आगे के आने वाले चैप्टर में भी हम देखेंगे कि बहुत सारी चीज़ों को ज्ञात करने के बहुत सारे नियम, सिद्धांत, बहुत सारी नीतियां सांख्यिकी बताएगी। तो कहीं ना कहीं ये भी सर्वोत्तम रीतियों के बारे में सांख्यिकी भी चर्चा करती है। उसके बाद अगर हम बात समाधान की करें तो जब हम एनालिसिस कर लेते हैं, विश्लेषण हम कर लेते हैं, जैसे हमने अभी बात की उदाहरण के तौर पे जनसंख्या की, हमने पूर्वानुमान विज्ञान मानकर पूर्वानुमान अगर हम लगाते हैं कि भविष्य में वो बढ़ेगी या घटेगी, तो कहीं ना कहीं साथ में एक समाधानात्मक बिंदु भी हम दे देते हैं कि क्या किया जा सकता है, क्या उपाय किए जा सकते हैं। तो थोड़ा या छोटा मोटा भाग एक समाधान का भी इसके अंतर्गत आ जाता है। वैसे ही अगर हम बात करें कलात्मक प्रदर्शन की, तो हमने आपको पहले से बताया कि जब हम आंकड़ों को सूचीबद्ध कर लेते हैं तो हम उसको ग्राफ के आधार पर, इस तरह के ग्राफ का प्रयोग हम करते हैं सांख्यिकी में, तो हम ग्राफ के आधार पर बहुत अच्छे से उनको कलात्मक ढंग से प्रस्तुत कर सकते हैं। यानी कि सांख्यिकी में भी कला का प्रयोग हो रहा है, तो ये कहीं ना कहीं विज्ञान के साथ साथ कला भी है, ऐसा हम मान सकते हैं। वैसे ही अगर हम विशेष निपुणता या दक्षता की बात कहें, जैसे मैंने बताया कि हम बात करते हैं कि अमुक व्यक्ति किसी कार्य में दक्ष है, इस चीज़ की उसके अंदर कला है, तो ये हम कह सकते हैं कि सांख्यिकी भी इन्हीं चीज़ों को बहुत अच्छे से प्रदर्शित करने का प्रयास करता है और जो दक्ष होता है, ऐसे नहीं कि हर व्यक्ति सांख्यिकी के कार्यों को कर सकता है। जो व्यक्ति सांख्यिकी के कार्यों को कर सकने में, उनके कैलकुलेशन कर सकने में, ग्राफ बना लेने में, आंकड़ों को एकत्र कर सकने में दक्ष होता है, वही व्यक्ति सांख्यिकी के ये सारे क्रियाकलाप कर पाता है। तो कहीं ना कहीं हम ये भी कह सकते हैं कि सांख्यिकी में भी किसी व्यक्ति के सांख्यिकी कार्य को करने के लिए उसका निपुण होना, यानी कि उस विषय में उसका दक्ष होना अति आवश्यक है। तो इन चार बिंदुओं के आधार पर हम ये आसानी से कह सकते हैं कि जहाँ एक ओर सांख्यिकी विज्ञान है, वहीं दूसरी ओर वो कला भी है। अब इन दोनों बिंदुओं को अगर हम कोरिलेट करें तो हम बहुत आसानी से इस बात को व्यक्त कर सकते हैं कि सांख्यिकी कला भी है और सांख्यिकी विज्ञान भी है। तो ये तो थी सांख्यिकी के क्षेत्र के अंतर्गत सांख्यिकी की प्रकृति की बात कि वो कला भी है और विज्ञान भी है। अब अगर हम सांख्यिकी के क्षेत्र का दूसरा बिंदु देखें तो वो है सांख्यिकी की विषय सामग्री। सांख्यिकी की विषय सामग्री को, यानी इसके अंतर्गत कौन-कौन सी चीज़ें शामिल की गई हैं, इसको हम दो भागों में बांटकर इसका अध्ययन कर सकते हैं, जिसमें पहला भाग है इसका विवरणात्मक सांख्यिकीय और दूसरा भाग है निष्कर्षात्मक सांख्यिकी। अगर हम विवरणात्मक सांख्यिकी की बात करें तो आइए देखते हैं इसके अंतर्गत कौन-कौन से बिंदु आते हैं। विवरणात्मक सांख्यिकी में हम आंकड़ों का संकलन, प्रस्तुतिकरण, विश्लेषण, सारणीयन, क्योंकि ये सारी चीज़ें, इनका क्षेत्र बहुत व्यापक है, बहुत हम इनका विश्लेषण करते हैं, इनका पूरा विवरण हम प्रस्तुत करते हैं, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि ये विवरणात्मक सांख्यिकी के अंतर्गत आता है। वैसे ही अगर हम बात करें तो सांख्यिकी के अंतर्गत अभी हम आगे चल के देखेंगे कि जब हम उन आंकड़ों को सारणीबद्ध करके ग्राफ तैयार कर लेते हैं, आंकड़ों से हम कुछ संख्यात्मक रूप हम उनका प्राप्त कर लेते हैं, तो उसके बाद हमारा काम आता है कि हम उसकी कैलकुलेशन करें। जब हम केंद्रीय प्रवृत्ति के माप का प्रयोग करते हैं तो वहाँ पर हम मीन, मीडियन, मोड, माध्य, माध्यिका और बहुलक की कैलकुलेशन करते हैं। वैसे ही हम आगे चलकर अपकिरण, अपकिरण के अंतर्गत हम माध्य विचलन, मानक विचलन का प्रयोग करेंगे, सहसंबंध का प्रयोग करेंगे। तो जो मैंने यहाँ पे आपको विवरणात्मक क्षेत्र बताया है वो अपने आप में बहुत व्यापक है, जिनका कि हम आगे के चैप्टर में बहुत विस्तार से अध्ययन करेंगे। तो क्योंकि ये बहुत व्यापक क्षेत्र को कवर करता है तो ये सारी चीज़ें जिसके अंतर्गत आती हैं वो विवरणात्मक सांख्यिकी है, क्योंकि ये पूरा का पूरा विवरण प्रस्तुत करता है, एक बहुत बड़े क्षेत्र को ये कवर करता है। दूसरी तरफ अगर हम इसकी दूसरी विषय सामग्री देखें, यानी कि निष्कर्षात्मक, तो वो सिर्फ प्रतिदर्श से काम चलता है ना, ये सैंपल से हम काम चला लेते हैं।
जिसका अध्ययन हम सैंपल के द्वारा करते हैं। मतलब समग्र का अध्ययन हम ना करके किसी एक प्रतिदर्श को चुन ले, किसी एक का हम चयन कर ले और उसके आधार पर हम पूरे समग्र का अनुमान लगा ले, पूरे समग्र का हम अध्ययन कर ले, तो उसको हम बोलते हैं निष्कर्षात्मक सांख्यिकी, जिसका क्षेत्र बहुत छोटा होता है। यहाँ पे बहुत ज़्यादा विवरण देने, डिस्क्रिप्टिव कुछ करने की ज़रूरत नहीं होती है। यहाँ पे हम छोटे से विवरण, छोटे से जानकारी से समग्र का अध्ययन आसानी से कर पाते हैं और कोई ना कोई निष्कर्ष पर हम पहुँच जाते हैं। ऐसे ही अगर हम सांख्यिकी के क्षेत्र के अंतर्गत इसकी सीमाओं की बात करें, देखिए अपने आप में सांख्यिकी हमने देखा कि इसका क्षेत्र बहुत विस्तृत है, बहुत व्यापक है, बहुत सारी चीज़ें इसके अंतर्गत आती हैं, लेकिन प्रत्येक विषय वस्तु की कोई ना कोई अपनी सीमाएं, उनकी लिमिटेशन होती ही हैं। सीमाओं की अगर बात करें, अगर हम सांख्यिकी की सीमाओं की बात करें तो इसमें हम देखते हैं कि ये केवल संख्यात्मक तथ्यों का समूह है। जहाँ पर संख्या नहीं है वहाँ पर हम इसको, पहले भी हमने देखा था इसकी विशेषताओं के बारे में कि संख्यात्मक तथ्य होने बहुत ज़रूरी है। जैसे मैंने आपको एक उदाहरण दिया था कि दो अगर व्यक्ति हैं, उनकी अगर हाइट, अगर मैं बोलूँ कि ए जो है वो बी से लंबा है या मैं बोलूँ कि बी जो है वो ए से छोटा है, तो ये जो तथ्य होंगे वो सांख्यिकी के अंतर्गत नहीं आएंगे। जब मैं बोलूँगी कि ए की हाइट पाँच फुट पाँच इंच है, बी की हाइट पाँच फुट दो इंच है, तो क्योंकि यहाँ पर मैंने संख्या का प्रयोग किया तभी उसको सांख्यिकी माना जाएगा। तो ये एक सीमा हो सकती है इसकी कि संख्यात्मक तथ्यों का इसमें प्रयोग किया जाता है। दूसरी बात अगर हम करें तो इसमें समूह का अध्ययन किया जाता है, केवल समूह का। तो क्या व्यक्तिगत इकाइयों का अध्ययन मायने नहीं रखता, क्या वो महत्वपूर्ण नहीं है? ये एक इसकी सीमाएं ये कही जा सकती हैं कि केवल समूह का। अगर मैं बोलूं कि कक्षा दसवीं में गणित के विषय में ए एक स्टूडेंट है जिसको बारह अंक मिले, तो वो सांख्यिकी, हालांकि इसमें संख्यात्मक तथ्यों का प्रयोग हुआ, लेकिन वो सांख्यिकी नहीं माना जाएगा जब तक कि मैं ऐसा ना कह दूं कि कक्षा दसवीं के पचास छात्रों का औसत अंक नब्बे है या पचास छात्रों के कुल प्राप्तांक एक सौ पचास हैं। कुछ ऐसी, ऐसा जब समूह को हम इंडिकेट करते हैं, पूरे समूह को दर्शाते हैं, तभी वो सांख्यिकी के अंतर्गत आता है, व्यक्तिगत में नहीं आता। अगला बिंदु, अगर हम समरूपता की कसौटी की बात करें तो यहाँ पर दो तथ्यों की तुलना करने के लिए उनका समरूप होना आवश्यक हो, ऐसा माना जाता है। जैसे आय की तुलना करनी है तो सारे आंकड़े जो है वो आय से रिलेटेड हो, जनसंख्या की तुलना करनी है तो जो भी आंकड़े हमको प्राप्त हुए हैं वो सिर्फ जनसंख्या के से रिलेटेड हो। तो जब वो समरूप हो तभी उनकी तुलना की जा सकती है। एक ये मानदंड यहाँ पे आवश्यक हो जाता है।
बिल्कुल इसी तरह अगर हम बिना संदर्भ के कोई निष्कर्ष निकालते हैं, जैसे हमने प्रश्नावली प्रस्तुत की, हमको किसी चीज़ पर सर्वे करना था, आंकड़े एकत्र करने थे, हमने प्रश्नावली प्रस्तुत की, आंकड़े हमने प्राप्त किए, तो हमको संदर्भ लिखना आवश्यक होता है। जैसे जनसंख्या से संबंधित आंकड़े अगर मैंने प्राप्त किए हैं तो वो किस जनगणना से रिलेटेड है, कौन से कार्यालय से मैंने प्राप्त किए हैं, किस समय में, किस डेट के हैं, इसका वर्णन वहाँ पर करना कहीं ना कहीं ज़रूरी होता है। अगर संदर्भ नहीं दिए गए हैं तो ऐसा माना जा सकता है कि उन आंकड़ों में कहीं हेर फेर की जा सकती है और उनकी विश्वसनीयता या उनकी प्रामाणिकता वहाँ पर सिद्ध नहीं हो पाती है। अगली बात अगर हम इसकी सीमाओं की करें तो हम देखते हैं कि इसमें एक तो विशेषज्ञों की आवश्यकता होती है। जैसे कि हमने इसके क्षेत्र के अंतर्गत भी देखा था कि यहाँ पर सांख्यिकी का जो कार्य होता है वो कोई विशेषज्ञ व्यक्ति ही कर सकता है, जिसको सांख्यिकी का बहुत अच्छा नॉलेज होता है, जो इस कार्य में दक्ष होता है, वही व्यक्ति सांख्यिकी का कार्य कर सकता है। इसलिए हम इसको सामान्य है, कोई भी व्यक्ति कर लेगा, कोई भी व्यक्ति प्रश्नावली बना के आंकड़े एकत्र कर लेगा, ऐसा कहना बहुत मुश्किल है। तो निपुणता या दक्षता वाली बात भी इसके अंतर्गत आती है। ऐसे हम इसकी एक सीमाओं की बात करें तो हम ये कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं सांख्यिकी का दुरुपयोग भी संभव है। जैसे मैंने भी आपको बताया कि अगर आप अपने आंकड़ों का संदर्भ प्रस्तुत नहीं करते हैं तो आप उसको अपने अकॉर्डिंग, जैसा आप आंकड़ा प्रस्तुत करना चाहते हैं, जैसा आप निष्कर्ष निकालना चाहते हैं, वैसा निष्कर्ष आप आंकड़ों में हेर फेर करके प्रस्तुत कर सकते हैं। तो ये भी एक यहाँ पर इसकी सीमाएं हैं, इसकी लिमिटेशन है। तो यहाँ पर हमने देखा कि सांख्यिकी की कौन-कौन सी सीमाएं हैं। छत्तीसगढ़ की जनसंख्या जनगणना 2011 के अनुसार दो करोड़ पचपन लाख पैंतालीस हजार एक सौ अंठानवे थी। वृद्धि दर बाईस दशमलव छः एक प्रतिशत। अगर जनसंख्या घनत्व की बात करें तो 189, लिंगानुपात की बात करें तो 991, जीरो से छः वर्ष के लिंगानुपात की अगर हम बात करते हैं तो 969, अगर साक्षरता दर की बात करें तो 70.28 और नगरीय जनसंख्या की बात 23.24 और ग्रामीण जनसंख्या की अगर हम बात करते हैं तो 76.76। क्या आपको कुछ समझ में आया या याद करने योग्य कुछ बचा? नहीं। यही काम करती है सांख्यिकी। आइए देखते हैं सांख्यिकी के कार्य क्या हैं। सांख्यिकी के कार्यों में अगर हम पहली बात करें तो ये संख्यात्मक जटिलता को सरल बनाती है। जैसे मैंने अभी आपके सामने छत्तीसगढ़ के बारे में बहुत सारे आंकड़े प्रस्तुत किए, लिंगानुपात को लेकर, जनसंख्या घनत्व को लेकर, आबादी को लेकर। अगर इन्हीं सब चीज़ों को मैं एक फॉर्मेट में प्रस्तुत करूं, एक संख्यात्मक आंकड़ों के रूप में प्रस्तुत करूं, तो उसका प्रारूप कुछ इस तरह से होगा जो कि आपको बहुत आसानी से समझने के योग्य होगा।
तो ये सांख्यिकी का एक महत्वपूर्ण कार्य है कि ऐसे सभी संख्यात्मक आंकड़े जिनको आप स्टोर करके रखना चाहते हैं, भविष्य में जिनकी ज़रूरत आपको पड़ेगी, उनको आप बहुत अच्छे तरीके से सुरक्षित करके, आंकड़ेबद्ध करके इस तरह से उनका सारणीयन करके आप रख सकते हैं। दूसरी बात, अगर हम कहें कि संख्यात्मक तथ्यों को संख्या के रूप में प्रकट करना आवश्यक है और ये सांख्यिकी का कार्य है। अगर मैं छत्तीसगढ़ के बारे में कुछ जानकारी इस प्रकार से दूं कि छत्तीसगढ़ में बहुत सारे ज़िले हैं, खूब सारे नगर पंचायत हैं, बहुत सारी नगर पालिकाएं हैं। देखा जाए तो छत्तीसगढ़ में बहुत सारे नगर निगम हैं। तो इसमें आपको संख्यात्मक जानकारी क्या मिली? कितनी नगर पालिका, कितने नगर पंचायत, कितने नगर निगम। लेकिन इन्हीं को अगर मैं सुव्यवस्थित तरीके से संख्यात्मक आंकड़ों के रूप में कुछ इस तरह से प्रस्तुत कर दूं कि छत्तीसगढ़ में 32 जिले हैं, छत्तीसगढ़ में 146 विकासखंड है, अगर हम नगर निगम की बात करें तो 14 है, नगर पालिका की बात करें तो उनचास है, नगर पंचायत की बात करें तो 109 है। तो ये संख्यात्मक आंकड़े कहीं ना कहीं किन्हीं संख्यात्मक आंकड़ों का बहुत अच्छा विवरण ये प्रारूप प्रस्तुत करता है। तो ऐसा प्रारूप बनाना सांख्यिकी के एक महत्वपूर्ण कार्य के अंतर्गत आता है। ठीक इसी प्रकार सांख्यिकी जो है, अगर हम साधारण बोलचाल की भाषा में बात करें तो किसी व्यक्ति के जनरल नॉलेज में भी वृद्धि करती है। जैसे मैंने अभी आपको छत्तीसगढ़ के बारे में बहुत सारे आंकड़े बताए। आप देश की जनगणना के बारे में अगर कुछ खोजबीन करते हैं, साक्षरता दर के बारे में आप कुछ खोजबीन करते हैं, तो इससे आपका नॉलेज बढ़ता है। प्रत्येक व्यक्ति का अगर जब भी वो सांख्यिकी आंकड़ों के संबंध में कुछ अध्ययन करते हैं तो प्रत्येक व्यक्ति का कहीं ना कहीं जनरल नॉलेज इम्प्रूव होता है। वैसे ही अगर हम इसके एक और कार्य की बात करें तो ये नीति निर्धारण में सहायक है, जिसको हम कहते हैं आर्थिक नियोजन। आर्थिक नियोजन में भी ये सहायक है, क्योंकि सांख्यिकी आंकड़ों के आधार पर हम सारे जो पुराने आंकड़े हैं उनके और जो नए आंकड़े प्राप्त हुए हैं उनकी तुलना करते हैं। हम ये देखते हैं कि जिस विषय का हम विश्लेषण कर रहे हैं उनमें कहाँ कमी आई, कहाँ अधिकता आई, क्यों क्या चीज़ कम ज़्यादा हुई, तो इन आंकड़ों के आधार पर हम नई नीतियों के निर्धारण करने में सक्षम हो पाते हैं। वैसे ही हम इसकी बात करें तो ये तुलनात्मक रूप प्रस्तुत करता है। जैसे अगर हम पिछले 2011 की जनगणना और अब की जनगणना की अगर हम बात करें और दोनों की तुलना करें तो हम देखते हैं, हम हम ये देखेंगे कि जनसंख्या बढ़ी तो क्यों बढ़ी, क्या कारण रहे होंगे, शिक्षा का स्तर कुछ रहा होगा इसलिए, या परिवार नियोजन में कुछ कमियां रही होंगी इसलिए, तो कहीं ना कहीं हम इनका तुलना कर सकने में भी सक्षम हो पाते हैं।
इसी तरह हम पूर्वानुमान भी लगा लेते हैं। ये हमने पहले भी पढ़ा है, सांख्यिकी के क्षेत्रों के अंतर्गत भी हम पढ़ा है कि जब हम संख्यात्मक आंकड़ों, उनसे हम आउटपुट जब हम प्राप्त कर लेते हैं तो अब अब क्या होने वाला है आगे, जिस चीज़ की हम बात कर रहे हैं, चाहे वो जनसंख्या की हो, चाहे वो आय की हो, चाहे वो साक्षरता दर की हो, तो उसमें कमी होने वाली है या वृद्धि होने वाली है, इसका हम एक पूर्वानुमान लगा पाने में सफल होते हैं। तो ये सारे चीज़ें थी सांख्यिकी के कार्य। अब आइए देखते हैं कि अर्थशास्त्र में सांख्यिकी का क्या महत्व है। सांख्यिकी के महत्व की अगर हम बात करें तो इसका सबसे पहला महत्व है, ये आर्थिक सिद्धांतों या मॉडलों का निर्माण करता है। हम अपने अर्थशास्त्र में आगे पढ़ेंगे मांग के नियम के बारे में, मांग, पूर्ति, कीमत, इनमें क्या संबंध है। माल्थस के जनसंख्या सिद्धांत का हम अध्ययन करेंगे और ऐसे बहुत सारे उपभोक्ता से संबंधित, क्रेता विक्रेता से संबंधित नियमों और सिद्धांतों की व्याख्या का हम अध्ययन करेंगे। तो कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं कि अर्थशास्त्र में ये जो सांख्यिकी है वो इन्हें बहुत सारे नियम, सिद्धांत और मॉडल प्रदान करता है। दूसरी बात अगर हम इसके महत्व की करें तो ये अर्थशास्त्र के अध्ययन में ही सहायक होता है। जैसे अगर हम अर्थशास्त्र के अध्ययन की बात करें तो हम सकल राष्ट्रीय उत्पाद, सकल घरेलू उत्पाद और इसके साथ-साथ हम बचत, विनियोग, उत्पादन, उपभोग, वितरण, विनिमय, राजस्व, इन सब बिंदुओं पे जब हम चर्चा करते हैं तो कहीं ना कहीं ये सारे बिंदु अर्थशास्त्र और सांख्यिकी दोनों को कोरिलेट करते हैं। बिल्कुल इसी तरह अर्थशास्त्र में हम आर्थिक समस्याओं का अध्ययन भी सांख्यिकी के माध्यम से ही कर पाते हैं। कैसे कर पाते हैं? जब हम जनसंख्या की समस्या, निर्धनता की समस्या, बेरोजगारी की समस्या, अशिक्षा की समस्या, इन सब की बात करते हैं तो निर्धनता, बेरोजगारी, अशिक्षा, जनसंख्या, इनके आंकड़े हम कहाँ से प्राप्त करते हैं? कैसे पता चलता है कि वास्तव में ये समस्या है? जब हम सांख्यिकी आंकड़ों को एकत्र करते हैं, जब हम उनकी कैलकुलेशन करते हैं सांख्यिकी के अंतर्गत, तभी तो हमको पता चलता है कि वास्तव में अर्थशास्त्र के अंतर्गत ये सारी समस्याएँ हैं। बिल्कुल इसी तरह आर्थिक नियोजन की अगर हम बात करें तो वो भी सांख्यिकी से ही प्रभावित होता है। आर्थिक नियोजन के अंतर्गत क्या होता है कि अर्थ से संबंधित यानी धन से संबंधित योजनाएँ बनाई जाती हैं, जिसे हम और विस्तृत रूप में आगे आने वाले अध्यायों में पढ़ेंगे। तो योजनाएँ किस आधार पर बनाई जाती है? अगर हमको शिक्षा के लिए कोई योजना बनाना है, शिक्षा पे कुछ हमको खर्च करने के लिए बजट बनाना है, कोई योजना बनानी है, तो पहले तो हमको उसके आंकड़े चाहिए कि वास्तव में अभी शिक्षा का स्तर क्या है, कैसे हम इम्प्रूव करें इसको, कितना हम उस पर खर्च करें, कौन-कौन से ऐसे साधन जुटाएं जिससे शिक्षा का स्तर बढ़ सके, ऊंचा हो सके। तो जब इसकी शुरुआत हम शून्य से करेंगे तो वो शून्य यानी कि वो आंकड़े, आज की स्थिति कहाँ से मिलेगी? सांख्यिकी के माध्यम से ही हमको मिल पाएगी। बिल्कुल इसी तरह अनुसंधान की जब हम बात करते हैं, अर्थशास्त्र का दूसरा नाम ही अगर हम कहें तो अनुसंधान है। बहुत सारे अनुसंधान, बहुत सारी खोजबीन हम इसके अंतर्गत करते रहते हैं। तो रिसर्च यानी अनुसंधान जब हम करते हैं तो वो शुरू होता है आंकड़ों के संकलन से और ख़त्म होता है निष्कर्ष पर जाकर। तो संकलन से लेकर निष्कर्ष तक की जो पूरी स्थिति है, जो पूरी प्रक्रिया है, वो पूरी की पूरी सांख्यिकी के अंतर्गत ही आती है। बिल्कुल इसी तरह अगर हम नीतियों के निर्धारण की बात करें, नीतियों के निर्माण की बात करें, तो नीतियों का निर्माण हम तभी कर पाएंगे जब हम उसकी वास्तविक स्थिति से परिचित हो। जनसंख्या को लेकर अगर किसी नीति का निर्धारण करना है तो हमको आज के डेट में जनसंख्या की क्या स्थिति है, कम से कम ये बात तो पता होनी चाहिए। जनसंख्या की ये वर्तमान की जो स्थिति जिसके आधार पर हमको नीति का निर्माण करना है, उस स्थिति को हम किसके द्वारा प्राप्त करेंगे? जाहिर सी बात है सांख्यिकी के द्वारा ही प्राप्त कर पाएंगे। तो हमने देखा कि सांख्यिकी का क्षेत्र अपने आप में काफ़ी विस्तृत और व्यापक है। बहुत सारे इसकी विशेषताएं हैं, महत्व है और साथ ही साथ इसके अपने कुछ लिमिटेशंस भी हैं। आगे हम इन्हीं सांख्यिकी का व्यवहारिक जीवन में प्रयोग देखेंगे कि किस तरह से हम सांख्यिकी आंकड़ों को व्यवहारिक जीवन में प्रयोग में लाते हैं।